हेलो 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 तो Authorized service center या फिर किसी इंडिविजुअल गैरेज या फिर किसी Local mechanic से सर्विस करवाएँ, बड़ा ही कन्फ्यूज़न है। और कन्फ्यूज़न इसलिए है क्योंकि पैसे बचाने हैं। और आपको पता ही है आजकल कस्टमर को लोग बकरा समझते हैं। और आप में से कई लोगों ने ये चीज़ एक्सपीरियंस करी होगी कि service centre वाले कैसे लूटते हैं। लेकिन Authorized service center में काम करवाने के या फिर सर्विस करवाने के कुछ अपने फ़ायदे हैं। और क्या फ़ायदे हैं आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये तो आप सभी जानते हैं कि अगर आप किसी Authorized service center में काम करवाते हैं या फिर सर्विस करवाते हैं तो वहाँ पर चार्जेस ज़्यादा होते हैं, खासकर कि लेबर चार्जेस। और लेबर चार्जेस इसलिए ज़्यादा है क्योंकि वहाँ के टेक्नीशियन ट्रेंड हैं, कंपनी ने उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करी है ताकि उनके ब्रांड की गाड़ियों की वो अच्छी तरह से मरम्मत कर पाएँ और क्वालिटी वर्क दे पाएँ। और अगर आपकी कार नई है, उसमें तीन या चार फ्री सर्विस रहती है, उस फ्री सर्विस में लेबर चार्जेस फ्री होते हैं। तो लेबर चार्जेस ही सबसे ज़्यादा होते हैं service centre में, Authorized service center में। तो फ्री सर्विस तो आपने वहीं से करवानी चाहिए। अब बात करते हैं वारंटी की। न्यू कार में आपको वारंटी मिलती है, किसी में दो साल मिलती है और किसी में तीन साल मिलती है, और ये क्लेम होती है आपकी Authorized service center में। और अगर आपकी कार में कोई दिक्कत आती है, आप उसे वारंटी में क्लेम करना चाहते हैं, तो ये तभी क्लेम हो पाएगी अगर आपने Authorized service center में सर्विस करवाई होगी अपनी गाड़ी की। मतलब कि अगर आपकी गाड़ी वारंटी में है, आपको मजबूरन Authorized service center में ही सर्विस करवानी पड़ेगी। और वो लोग जो एक्सटेंडेड वारंटी लेते हैं तो वो पाँच साल के लिए, चार साल के लिए बंध जाते हैं कि उन्हें Authorized service center में ही सर्विस करवानी है। अब बात करते हैं वारंटी पीरियड ख़त्म हो जाने के बाद की। ऐसा होता है जब गाड़ी थोड़ी सी पुरानी हो जाती है, गाड़ी की वारंटी ख़त्म हो जाती है, तो गाड़ी की जो सर्विस कॉस्ट है, लेबर चार्जेस है Authorized service center के थोड़े से ज़्यादा लगने लग जाते हैं। और गाड़ी की ज़्यादातर सर्विस में होता क्या है, oil change, oil filter change, coolant change, brake fluid change, wheel alignment and balancing और ब्रेक डस्ट क्लीनिंग, इस टाइप के छोटे मोटे काम ही होते हैं। ये कुछ ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है। अगर आप लोग अभी भी ये चीज़ सोचते हैं कि गाड़ी की ट्यूनिंग करनी पड़ती है, ये वो करना पड़ता है, ऐसा कुछ नहीं है। आजकल गाड़ी के इंजन ECU यानी कि कंप्यूटर से ऑपरेट होते हैं, तो उसमें कोई ट्यूनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर इंजन में कोई प्रॉब्लम आती है तो आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में एक वार्निंग साइन होता है, इंजन माल फंक्शन वाला, वो लाइट ऑन हो जाती है। तो मतलब कंप्यूटर आपको वार्न कर देता है कि आपको इसको दिखाने की ज़रूरत है। कहने का मतलब है आप जो नॉर्मल सर्विस है बाहर से आराम से करवा सकते हैं किसी अच्छे मैकेनिक से, लेकिन ये आपकी हेडेक है कि आपको अच्छा मैकेनिक ढूंढना पड़ेगा, आपको एक अच्छा गैरेज ढूंढना पड़ेगा जहाँ पर आपको गाड़ी की सर्विस और उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी मिले। देखो सर्विस में कितना अंतर आता है। मान लीजिए आपकी स्विफ्ट गाड़ी है, उसमें अगर आप लेबर चार्जेस कंपनी के अगर मैं बताऊं, यानी कि Authorized service center के मैं बताऊं, वो लगभग 1400 से 1500 रुपये है। और वहीं पर आप किसी इंडिविजुअल गैरेज में जाएंगे, वहाँ पर आपका सर्विस चार्जेस 500 रुपये के आसपास रहेगा। और आप किसी Local Mechanic से करवाते हैं वो 100 से 200 या 300 रुपये ले लेगा। और एक चीज़ मैं यहाँ पर आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जो पार्ट आप यूज़ करते हैं, जैसे ऑयल फिल्टर हो गया, फ्यूल फिल्टर हो गया, ये सारी चीज़ें आप जेन्युइन ही यूज़ करें। जेन्युइन मतलब ओरिजिनल। और आपको ये चीज़ें बाहर मार्केट में नहीं मिलती तो आप Authorized service center से ख़रीद कर इसको बाहर लगवा सकते हैं, बाहर इनका काम करवा सकते हैं, यानी कि बाहर सर्विस करवा सकते हैं। और कुछ क्रिटिकल प्रॉब्लम होती है जो कंप्यूटर से रिलेटेड होती है गाड़ी के, वो चीज़ आप Authorized service center में दिखाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि उनके पास स्कैनिंग टूल्स अच्छे वाले होते हैं जिनमें कि उनकी गाड़ी के पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर की जांच हो सके। और अगर सॉफ्टवेयर को अपडेट करने की ज़रूरत है तो वहाँ पर वो अपडेट कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। ये चीज़ें बाहर आपको नहीं मिलेंगी। जैसे एबीएस माल फंक्शन की लाइट ऑन होना, एयरबैग माल फंक्शन की लाइट ऑन हो जाना, इस तरह की चीज़ें जो है ये बाहर Local Mechanic नहीं कर सकते। ऊपर से आपको भी नॉलेज होनी चाहिए कि आपकी इस सर्विस में क्या-क्या काम होना है। ये सारी चीज़ें ओनर मैनुअल में लिखी होती है कि 10,000 की सर्विस में क्या होना है, 20,000 की सर्विस में क्या-क्या चेंज होगा, कौन-कौन से फ्लूइड चेंज होंगे, क्या आपने टाइट करना है, क्या आपने सेट करना है, ये सारी चीज़ें ओनर मैनुअल में आजकल लिखी होती है और उसको पढ़ना भी ज़रूरी है। सर्विस करवाने ले जाने से पहले उस चीज़ों का ज्ञान आपको होना चाहिए, ताकि आप Authorized service center में भी सर्विस करवाते हैं तो आप क्रॉस चेक कर सकें कि वो चीज़ मिस तो नहीं कर दी है। अब जैसे इंजन माल फंक्शन लाइट ऑन हो रही है या फिर कोई ऐसी कंप्यूटराइज्ड प्रॉब्लम आ गई गाड़ी के अंदर और आप Authorized service center में ले गए गाड़ी को और वहाँ पर वो बताते हैं आपको बहुत मोटा खर्चा, तो उस चीज़ को पहले क्रॉस चेक करें दूसरे गैरेज में जाके, दूसरे service centre में जाके। उस पर एक विस्तार से मैंने वीडियो बनाई है, आई बटन में लिंक आ रहा होगा, वहाँ पर आप प्रॉपरली समझ जाएंगे। और जो ये इंजन माल फंक्शन वाली लाइट है जो कि काफ़ी क्रिटिकल होती है, इसको आउटसाइड मैकेनिक, Local Mechanic भी सॉल्व कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है मैकेनिक की नॉलेज के ऊपर और उसके पास जो स्कैनिंग टूल है वो प्रॉपर है या नहीं। तो थोड़ा सा समराइज़ कर लूँ, free service authorise service centre में ही करवाएं और वारंटी के अंदर की सर्विस Authorized service center में कराएं और क्रिटिकल काम है Authorized service center में कराएं और वारंटी के बाद आप करवा सकते हैं नॉर्मल सर्विस जैसे काम बाहर आउटसाइड Local Mechanic से या फिर किसी गैरेज में। जो गाड़ी की नॉर्मल सर्विस करना इतना सिंपल होता है कि आप घर में कर सकते हो यार उसको, अगर आपके पास प्रॉपर टूल है गाड़ी को लिफ्ट करने का, प्रॉपर जुगाड़ है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। जो 1500-1600 रुपये आप दे रहे हैं लेबर कॉस्ट, वो बहुत ज़्यादा है और वो ज़्यादा इसलिए है क्योंकि उन्होंने उतना सेटअप कर रखा है और उनका लेना बनता भी है और हमारा फ़र्ज़ बनता है आपके पैसे बचाना।
और मैं आपको एक चीज़ बताऊं, बाहर से सर्विस कराने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। सबसे पहला आपके पैसे बचते हैं। दूसरा, जो बाहर सर्विस होती है वहाँ पर आप डायरेक्टली मैकेनिक से बात कर सकते हैं, लेकिन जो Authorized service center है वहाँ पर आपसे डील करेगा सर्विस एडवाइज़र। आप इस चीज़ को नोट करना, आप डायरेक्टली मैकेनिक के पास जाके उसको प्रॉब्लम नहीं बता सकते। आपको जॉब कार्ड लेके आएगा आपका सर्विस एडवाइज़र और आपको पूछेगा क्या क्या प्रॉब्लम है और वो लिखेगा। और जो तीसरी चीज़ है, मैकेनिक का सीधे आपसे रिलेशन होता है, वो काफ़ी अच्छा काम करके देता है ताकि आप आगे भी उसी से सर्विस करवाएं। वो प्रॉपरली आपको संतुष्ट करने की कोशिश करता है। वहीं पर जो Authorized service center का मैकेनिक है, टेक्नीशियन है, वो लॉयल रहता है अपने ओनर की तरफ। अगर मान लो वहाँ के मैकेनिक के बाद दो ऑप्शन है, आपका बेवकूफ़ बनाना या फिर अपने ओनर का बेवकूफ़ बनाना, तो वो आपका बेवकूफ़ बनाएगा, अपने ओनर को नहीं बनाएगा। तो यही कुछ चीज़ें हैं मोटी मोटी, कुछ रह गया तो आप लोग कमेंट में लिख दीजिए। और कैसा लगा आज का ये वीडियो, और हो सकता है आपका कन्फ्यूजन दूर हुआ होगा तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को। मिलते हैं बहुत जल्द आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, ख्याल रखिए अपना और जय हिंद।